नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं सामान्य विज्ञान का पार्ट थ्री। दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए भौतिक, रासायनिक और जीव विज्ञान से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं। दोस्तों, इस श्रृंखला में यह पार्ट थ्री है और दोस्तों, इस श्रृंखला के पार्ट वन और पार्ट टू पहले ही अपलोड किए जा चुके हैं, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां पर आप जाकर उन दोनों को पार्टों को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? दोस्तों, यह इज्जत नगर स्थित, इज्जत नगर में स्थित है और इज्जत नगर यूपी में पड़ता है। इसके बाद नेक्स्ट, विज्ञान की किस शाखा में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? किस शाखा में किया जाता है पक्षियों का अध्ययन? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, ऑर्निथोलॉजी में किया जाता है पक्षियों से संबंधित अध्ययन। इसके बाद नेक्स्ट, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों, यह गांधीनगर गुजरात में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान यह दोस्तों करनाल में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है या वायरस का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? दोस्तों, वायरस का अध्ययन किया जाता है वायरोलॉजी में किया जाता है। वायरस का अध्ययन किसमें? वायरोलॉजी में वायरस का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट, बाबा भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? दोस्तों, यह ट्राम्बे महाराष्ट्र में स्थित है। दोस्तों, ट्राम्बे बम्बई के पास एक शहर है, यह महाराष्ट्र में स्थित है। इसके बाद next, national brain research centre कहाँ पर स्थित है? नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों, यह गुड़गांव में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? दोस्तों, यह पैथोलॉजी में किया जाता है, जीवों से संबंधित रोगों का अध्ययन। इसके बाद नेक्स्ट, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? दोस्तों, कीटों से संबंधित विज्ञान कहलाती है एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी कहलाती है कीटों से संबंधित विज्ञान, यानी एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? दोस्तों, यह लैमार्क एवं ट्रेबिनेनस ने किया था सर्वप्रथम जीव शब्द, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग।
इसके बाद नेक्स्ट, चिकित्सा शास्त्र शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? दोस्तों यह हिप्पोक्रेटस को कहा जाता है। हिप्पोक्रेटस को ही फादर ऑफ चिकित्सा शास्त्र के नाम से जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट, ट्यूबरक्लोसिस रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? ट्यूबरक्लोसिस रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह चेन्नई में स्थित है। तम, चेन्नई तमिलनाडु की राजधानी है। इसके बाद next, centre for advance technology कहाँ पर स्थित है? सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह इंदौर के अंदर स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट, परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? दोस्तों यह नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया पर आधारित है। इसके बाद नेक्स्ट, मधुमक्खी पालन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? मधुमक्खी पालन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? दोस्तों मधुमक्खी पालन किया जाता है एपीकल्चर के अंतर्गत, या एपीकल्चर शाखा में मधुमक्खी पालन का जो उसका। इसके बाद नेक्स्ट, भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है? दोस्तों भूकंप का अध्ययन कहलाता है सीस्मोग्राफ। इसके बाद नेक्स्ट, आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? दोस्तों आधुनिक विज्ञान का आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक लीनियस को कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट, जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? दोस्तों अरस्तु को ही जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट, ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? दोस्तों यह गुर्दा की चिकित्सा से संबंधित है। इसके बाद नेक्स्ट, होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? दोस्तों यह मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। इसके बाद नेक्स्ट, सपनों को का अध्ययन क्या कहलाता है? सपनों का अध्ययन क्या कहलाता है? दोस्तों यह आनिरोलॉजी कहलाता है, सपनों का अध्ययन आनिरोलॉजी। इसके बाद नेक्स्ट, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान दोस्तों यह लखनऊ के अंदर स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? फलों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? दोस्तों यह पोमोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है फलों का अध्ययन। इसके बाद नेक्स्ट, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित होता है? दोस्तों हाइड्रोजन बम यह नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर आधारित होता है। इसके बाद नेक्स्ट, रडार के आविष्कारक कौन है या रडार का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों रडार का आविष्कार किया था अल्बर्ट टेलर ने।
दोस्तों इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।